Accounting No Problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ R.D. Teleprime की इस वीडियो सीरीज के आज के अध्याय में हम आपको बताएंगे कि Teleprime में Contra Voucher क्या है और उसमें Transaction कैसे Record करते हैं. इसके पहले वाली वीडियो में हमने आपको Payment Voucher क्या है और उसमें Transaction कैसे Record करते हैं ये बताया था. और उसके भी पहले Receipt Voucher वाली वीडियो में हमने आपको Transaction को Record करने के तरीके को सरल और विस्तरेत रूप में समझाया था. इसके अलावा उसमें हमने Tally के Company Features और Configurations का भी उप्यूग किया था. यहां हम आपको ये भी बता दें कि यही तरीका सभी Vouchers में Transactions Record करने के लिए हैं. इसलिए हमारा आपसे निवेदन है कि Transactions को अच्छे से समझने के लिए उन वीडियो को ज़रूर देखें. और एक बार ध्यान रखें. आपको सिर्फ वीडियो देखने से फाइदा नहीं होगा. यदि आप इस वीडियो का सही लाव लेना चाहते हैं, तो जैसा आपको वीडियो में समझाया गया है, ठीक उसी तरह दो-तीम बार प्रैक्टिस ज़रूर करें. आईए, अब पहले हम कॉंट्रा वाउचर को समझ लेते हैं. जब कैश अकाउंट से पैटी कैश, कैश अकाउंट से बैंक अकाउंट, बैंक अकाउंट से कैश अकाउंट या फिर एक बैंक अकाउंट से दूसरे बैंक अकाउंट में फन ट्रांसफर किया जाता है, तो उनक हमने Contra Voucher में जो transfer बताए हैं उनमें cash account और bank account दोनों ही हमारे हैं इसमें बाहर की कोई party समलित नहीं है यानि Contra Voucher में सिर्फ वे transactions आते हैं जिनमें देने वाले भी हम ही होते हैं और पाने वाले भी सरल शिब्दों में हम ये कह सकते हैं कि इस voucher का उपयोग पैसा एक जेब से निकाल कर दूसरी जेब में रखने के लिए किया जाता है transaction पहचानने वाली वीडियो में हमने Contra Voucher से संबंधित कुछ transactions छांट लिये थे उन्हें यहाँ पर हम फिर से बताएंगे और उनके आधार पर Contra Voucher में काम करेंगे हमारा पहला transaction है दो अप्रेल को हमने 20,000 रुपए State Bank of India में नकट जमा किये पहला सवाल ये कि इस transaction में प्रभावित होने वाले दो खाते कौन से हैं transaction को ध्यान से देखें यहां Bank में नकट रुपए जमा किये हैं यानी cash गया है तो यह हुआ एक खाता अब दूसरा खाता देखते हैं cash कहा गया है या किसे दिया है तो cash Bank में जमा किया गया है यानि दूसरा खाता हुआ बैंक का दूसरा सवाल ये कि ये खाते किस प्रकार के हैं तो नकदी यानि कैश का खाता रियल अकाउंट है और बैंक का खाता परसनल अकाउंट अब तीसरा सवाल कौन सा खाता डेविट होगा और कौन सा क्रेडित तो बैंक में हमने रुपए जमा किये हैं या कह सकते हैं कि बैंक को रुपए दिये हैं तो बैंक हुआ पाने वाला बैंक अकाउंट पर्सनल अकाउंट है और पर्सनल अकाउंट के लिए नियम है डेबिट तर रेसीवर पाने वाले को डेबिट करो मतलब यहाँ पर bank account debit होगा अब हम तेखते हैं दूसरे खाते को जो cash का है यह real account है और real accounts के लिए नियम है credit what goes out यानि जो वस्तु व्यापार से जाए उसे credit करो अब यहाँ पर जो चीज गई है वो है नकदी यानि cash इसका मतलब यह हुआ कि cash account credit होगा तो चलिए tally में इस transaction को record कर लेते हैं यहाँ हमने tally में अपनी company open कर ली है अब transaction को record कर लेते हैं अभी हम gateway of tally पर हैं यहाँ हमें transactions hiding के अंतरगरत vouchers में जाना होगा और उसके लिए keyboard पर V प्रेस करें देखे right button bar में सभी vouchers के नाम और उनके आगे उनके short cuts दिखाई पढ़ रहे हैं Contra voucher के लिए F4 key प्रेस करें यह देखे ऐसा करते ही Contra voucher creation window open हो गई है यहाँ एक महतुपुन बात पर ध्यान दें कि जिस तारीख में कोई transaction होता है tally में उसी तारीख में उसे record किया जाता है हम जो transaction record करना चाहते हैं वो 2 April का है तो हम F2 key प्रेस करके यहाँ पर 2 April टाइप कर देंगे और enter प्रेस कर देंगे enterprise करते ही हम particulars में आ गए हैं जिसमें CR यानी credit दिखाई पड़ रहा है साथी right side में एक list of ledger accounts दिखाई पड़ रही है इस list में महतुपुन बात यह है कि यहाँ सिर्फ वे ही ledgers दिखाई पड़ते हैं जो bank और cash से संबंधित होते हैं क्योंकि contract voucher में इन दोनों के बीट जो transactions होते हैं केवल वही record किये जा सकते हैं credit में हम cash account select कर रहे हैं देखे ऐसा करते ही cash account में जो balance है वो दिखाई पड़ रहा है इसे हम अलग से भी लिख लेते हैं इसके बाद यहाँ हम यह amount में 20,000 रुपे type करना है पर अभी हम आपको कुछ समझाना चाहते हैं इसलिए 20,000 की जगह पर हम एक लाग 20,000 टाइप करके enterprise कर रहे हैं यह देखे ऐसा करते ही नीचे negative cash की warning आ रही है और जितना cash कम है उसका amount भी लिखा हुआ आ रहा है ध्यान दे हमारे पास जो cash account का balance है और transaction में हम जो amount record करने जा रहे थे यह उन दोनों का difference है कहने का मतलब यह है कि यदि आप यह transaction record करना चाहते हैं तो आपकी books में इतना cash और होना चाहिए यदि आप इसे अन देखा करके आगे बढ़ने के लिए enterprise करते हैं तो रेखी यह balance जितना कम है वो यहाँ भी लाल रंग में लिखा हुआ दिखाई पढ़ रहा है यदि आप इस तरह की warning के बाद भी transaction record करना चाहते हैं तो कर सकते हैं transaction record करने की process वैसी ही रहेगी जैसी हम आपको आगे बताने वाले हैं यहाँ पर एक बात ध्यान रखें यदि आप चाहते हैं कि transaction record करते समय negative balance होने के बाद भी negative cash की warning ना आए तो उसके लिए आपको f12 key press करके warn on negative cash balance इस option को no करना होगा और उसके बाद window को accept करना होगा हम ऐसा नहीं चाहते हैं इसलिए escape key press करके वापस पहली वाली screen पर चलते हैं हमें 120,000 के इस्थान पर 20,000 ही चाहिए उसके लिए backspace key press करें यहां पर amount change कर दें अब enterprise करें यह देखे अब cursor dr यानि debit पर आ गया है आगे बढ़ने के लिए enterprise करें यहां हमें bank account यानि state bank of india को debit करना है तो उसे select करेंगे फिर enterprise करेंगे यह देखे ऐसा करते ही जो राशी credit में लिखी हुई थी वही राशी debit में भी आ गई है enterprise करें bank allocation window आएगी यहां पर हमें कुछ भी change नहीं करना है इसलिए हम enterprise कर रहे हैं ऐसा करते ही cash denomination window आएगी यदि आप जिस तरह के notes bank में जमा कर रहे हैं उसका record रखना चाहते हैं तो details भरते हुए आगे बढ़ें और यदि आप record नहीं रखना चाहते हैं तो enterprise करते हुए आगे बढ़ जाएं हम वापस contra voucher creation screen पर आ गए हैं यहां narration में being bank account opened in sbi with rupees 20,000 cash टाइप करके हम इस voucher को accept कर रहे हैं अब देखते हैं दूसरा transaction 31 मही को हमने state bank of India से चेक द्वारा 5000 रुपए नकद निकाले पहला सवाल यह कि इस transaction में प्रभावित होने वाले दूखाती कौन से हैं transaction को ध्यान से देखें यहां पर चेक के माध्यम से bank से रुपए निकाले गए हैं तो bank हुआ पहला खाता अब दूसरा खाता देखते हैं bank से नकदी निकाली गई इसलिए दूसरा खाता हुआ cash का अब आता है दूसरा सवाल कि खाते किस प्रकार की हैं bank का खाता personal account है और नकदी यानि cash का खाता real account है चलिए अब list of accounts में देख लेते हैं यह देखिए bank का account personal account है नकदी का खाता देख लेते हैं यह देखिए नकदी का खाता real account है यहां हमने दोनों खातों को confirm कर लिया है अब आता है तीसरा सवाल कि कौन सा खाता डेविट होगा और कौन सा credit bank account personal account है और personal accounts के लिए नियम है credit the giver यानि देने वाले को credit करो अब यहां हमने bank से रुपए निकाले यानि bank ने हमें रुपए दिये हैं तो देने वाला हुआ bank इसका मतलब bank account credit होगा अब देखते हैं दूसरा खाता जो cash का है cash account real account के अंतरगत आता है और real accounts के लिए नियम है debit what comes in यानि जो वस्तु व्यापार में आए उसे debit करो यहां पर हमारे पास cash आया है इसका मतलब यह हुआ कि cash account debit होगा आये अब list of accounts से भी इसे confirm कर लेते हैं उसके लिए पहले हमें यह देखना होगा कि इस transaction का दोनों खातों पर क्या प्रभाव पढ़ रहा है हमने bank से रुपया निकाला मतलब bank का balance कम होगा और हमारे पास cash आया है मतलब cash account का balance बढ़ेगा आये हम list of accounts पर चलते हैं यहां देखें bank account assets में आता है और उसके लिए नियम है यदि balance decrease हो तो उसे credit करो अब cash account देख लेते हैं यह भी assets में आता है पर इसका balance increase हो रहा है और assets में increase के लिए नियम है उस खाते को debit करो यानि यह confirm हो गया कि हमने golden rules of accounts की सायता से जुनर ने लिया था वो सही है आएए अब टेली में इस transaction को record कर लेते हैं अभी हमारे सामनी contra voucher खुला हुआ है सबसे पहले यहां F2 की press करके वो तारीख डालें जिस तारीख में transaction हुआ है enterprise करें यहां credit में हमें state bank of india को select करना है और यहां amount type कर दें अब enterprise करें enterprise करते ही bank allocations window आएगी space bar press करें transaction type select करें और फिर पूछी गई जानकारी type करने के बाद enterprise कर दें हम वापस contra voucher creation screen पर आ गए हैं यहां पर DR याने debit दिखाई पढ़ रहा है आगे बढ़ने के लिए enterprise करें यहां debit में हमें cash account को select करना होगा enterprise करें देखें ऐसा करते ही हमने जो राशी credit में लिखी थी वही राशी debit में भी आ गई है enterprise करें अब यहां transaction का संक्षिप्त विवरण यानी narration type कर दें अब enterprise करते हुए इस voucher को accept कर लें आये अब short में एक और transaction record करके देख लेते हैं एक जून दो हजार बीस को हमने State Bank of India के check number 123322 dated एक जून दो हजार बीस से पांच जजार रुपए Bank of महराश्र में transfer किये यह आप देख सकते हैं इस transaction में प्रभावित होने वाले दो खाते हैं State Bank of India और Bank of महराश्र यह दोनों ही खाते bank के हैं जो की personal account है golden rules of accounting के अनुसार State Bank of India का खाता credit होगा और Bank of महराश्र का खाता debit होगा आए इस transaction को record कर लेते हैं F2 की press करके तारीख एक जून कर दें Credit में State Bank of India सेलेक करें Amount डालें Bank Allocations में Space Bar प्रेस करके Transaction Type सेलेक करें Instrument Number में Check Number डालें Instrument Date में voucher की तारीख आ रही है और यही तारीख हमारे चेक की भी है आगे बढ़ें debit में Bank of महराश्र सेलेक करें Enterprise करके आगे बढ़ें यहां फिर से Bank Allocations window आएगी जिसमें हमने पहले जो details दी थी वो by default आ रही है Enterprise करते हुए आगे बढ़ें यहां पर हम उस bank का नाम टाइप करना होगा जिस bank का यह चेक है नाम टाइप करना हम आपको पहले ही बता चुके हैं नीचे narration टाइप करें और इस voucher को accept कर लें इससे पहरे वाली दो वीडियो में हमने Receipt Voucher और Payment Voucher के बारे में बताया था और इस वीडियो में हमने Contra Voucher के बारे में बताया संबवतर आपने इन तीनों vouchers में एक महत्पून बात पर ध्यान दिया होगा कि इन सभी vouchers का संबंध Cash और Bank से होता है इसके बाद वाली वीडियो में हम क्रमशर, Stock Groups, Units of Measure और Stock Items के बारे में बताएंगे और ये भी बताएंगे कि Sales Voucher और Purchase Voucher में Transactions Record करने के पहले इनहीं समझना क्यों जरूरी है अभी हमने Contra Voucher में जो Transactions Record किये हैं उन्हें हम Day Book में कैसे देख सकते हैं और इन Transactions में हमने जो लेजर उप्यों किये हैं उन पर इन Transactions का क्या प्रपाव पड़ा? ये हम आपको सभी Vouchers को समझाने के बाद समझाएंगे इन्हेंगे तक आपको आपको समय उन्हें जबर इन समय समय एक्रस्थ सेस्क्राइप वीटरा अपको समय भी